इससे पहले मैंने कुछ helpers के नाम आपको बता दिये थे ठीक है आप कुछ helpers जो रहेगे उसके बारे में आपको बताती हूँ जो डॉक्टर है जो मरीज की क्या करते हैं मरीज का इलाज करते हैं जैसे जीज को बुखार आ जाए बीमारी हो जाए तो डॉक्टर जो लोग है उनका क्या करते हैं ट्रीटमेंट करते हैं और हमें स्वस्त रहने में हमारी क्या करते हैं वो help करते हैं वो कौन करते हैं जो हमार इस परेशानी में हमारी मदद करते हैं अब प्लीसमेन मेंटेंड लोग और जो प्लीसमेन होते हैं वो कानून को कानून को कानून को व्यवस्तित रखने में हमारी क्या करते हैं साहत रखते हैं और जैसे चोर होगे थीवस होगे मतलब कि बहुत से क्राइम जो होती है उनमें क्या करते हैं हमारी हर्प करते हैं ठीक है नेक्स्ट है सम सम पीपल मेग देयर होबी देयर प्रोफेशन सारे जो पीपल जो होते हैं अपने प्रोफेशन के अकॉर्डिंग क्या करते हैं अभी अपनी होबी के अकॉर्डिंग कारे करते हैं दा एंटर्टेन अस वह अपनी होब आपको पता है ने किसी को पढ़ाई करना चलगता है या किसी को future में बढ़े होकर उनका aim क्या होता है जैसे doctor बनना तो अपनी hobbies के according तो आप study करोगे इसमें भी बताया गया है सारे लोग जो करते हैं earn करते हैं पैसे कमाते हैं वो अपने according अपने profession के according earn भी करते हैं और अपना man करते हैं अपने profession के according ही ठीक है next है आपका musician compose music जो musician होते हैं वो संगीत करते हैं ठीक है और क्या करते हैं music संगीत करते हैं गाना गाते है आप परसंद प्ले स्पोर्ट लाइक क्रिकेट फुटबॉल टैनिस गेलना परसंद होता है तो इसी तरह और भी खेल होते हैं एक्स्ट्रा में ठीक है तो कौन खेलते हैं प्लेयर खेलते हैं तो बिटटर चैप नमबर 7 का पार्ट नमबर आपका 2 complete हो चुका है जो हमारा कौन सा था helpers का था ठीक है helpers के मैंने नाम आपको बताए एक तो हमारा teacher होता है policeman होता है ट्राफिक policeman होता है engineer होता है farmer होता है banker होता है और doctor भी होता है है ऐसे ही और भी हमारी जो होते है helper उनके नाम आपको याद करने होंगे ठीक है तो इससे रिलेटि मैं आपको question देती हूँ जो आपको किसमे करना है अपनी book में ही करना है question number B part आपको अपनी book में करना है और question A part भी आपको अपनी book में करना है यह जो chapter पढ़ा है उससे related ही question है आप पढ़कर समझकर यह solve कर सकते हो question तो यह आपका book का काम है neat and clean आपको अपनी book में ही करना है question answer जो होंगे वो notebook में होंगे वो मैं आपको बताऊंगे आपको कैसे करना है तो बेटा आज की class हमारी है यही फिनो होती है next class में हम next chapter के साथ मिलते हैं